है दोस्तो ये वीडियो हमारे टेकनिकल अनलिजिस कोर्स का फोर्थ वीडियो है आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि प्राइज एक्षिन का यूज आप ट्रेडिंग करते समय कैसे कर सकते हैं तो चले ही शुरू करते हैं सबसे पहले कोई भी कैंडल स्टिक चार्ट अगर आप अनलिज करते हो तो आपको स्टॉक किस टैप के मार्केट में प्रेजेंट है ये पता करना होगा मैरा पहले ही एक वीडियो बना दिया था कि कितने टैप के मार्केट होते हैं तो इस वीडियो के पाद आप वो वाला वीडियो चेक आउट कर सकते हैं तो अगर stock ये trending market में है तो आपको train lane बनानी है और अगर stock ये range bound market में है तो आपको horizontal line draw करके support और resistance बनाना पड़ेगा तो जैसे कि ये वाला stock एक range bound region में गुम रहा है तो जब ये कोई stock अपने support को बड़ी margin से break करता है तो वो support उस stock के लिए अब एक strong resistance बन जाता है Similarly, अगर कोई stock अपने resistance को बड़ी candle stick के साथ break करता है तो वो resistance अब stock price के लिए एक strong support बन जाता है और future में stock का price जब भी उस resistance के पास आएगा वो हापे support लेगा तो मान लीजे आपने stock को observe किया है और अब वो stock range bound region में घुम रहा है तो जब तक वो एक range में घुमते रहेगा तो आपको उसको support के पास buy करना है और resistance के पास sell करके profit कमाना है और जैसे ही वो stock अपने support या फिर resistance को break कर देगा बड़ी candle stick के साथ तो आप उसमें buying या selling की position ले सकता है अगर stock अपने resistance को break करता है तो आपको उस stock के अंदर buying की position लेनी है और आपका stop loss जो होगा वो stock के recent resistance की just थोड़ा नीचे होगा और similarly अगर stock अपने support को break करता है बड़ी candle stick के साथ तो आपको selling position लेनी चाहिए और आपको stop loss है वो recent support की just थोड़ा सा उपर होगा जो उसने अभी break किया है अब कभी-कभी क्या होता है stock अपने range को break कर देता है लेकिन आपको 2 या 3 दिन बात पता चलता है कि stock ने अपने support या resistance को break कर दिया है तो new trader aggressively उस stock में position ले लेता है just because of fear of missing out लेकिन ये वाली गलती आपको बिल्कुल भी नहीं कर दिया है because suppose that अगर stock ने range को break भी कर दिया है तो भी stock एक बार तो जरूर उस support या resistance के पास आएगा अगर आपने पहले ही उसको buy या sale नहीं किया है तो आपको एक और chance मिलता है कुछ दिनों बात तो आपको उसके लिए wait करना चाहिए जैसे कि इस scenario में stock ने अपने resistance को बड़ी candlestick के साथ break कर दिया था तो वो stock जिस थोड़ा सा उपर जाने के बाद फीट से correct हो गया और finally अपने recent resistance के पास आ गया जो कि अब उसका support बन चुका है और इसी time पे आपको stock के अंदर buying position बनानी चाहिए because ये एक confirmation sign है कि stock के price future में बढ़ने ही वाली है अब ये तो हुआ कि आप range bound region में price action का use करके trading कैसे कर सकते है but what if कि अगर stock trading market में होतो तो अगर आपको trading market में कोई भी stock दीखता है तो सबसे पहले आपको एक trend line बनानी है support और resistance की and फिर आपको हमारे rules follow करना है first rule होगा कि stock को support पे buy करना है और resistance पे जाते ही उसको sell कर देना है second rule है कि train reversal किसी भी stock में तबी होगा जब वो अपने support या फिर resistance को break कर देगा बड़े margin से फिर third rule आता है कि अगर stock ने अपने range को buddy candlestick से break कर दिया तो आपको उसके अंदर aggressively position बनाना नहीं है and जब stock फिर से एक बार अपने train line के पास आ जाएगा उस time पे आपको confirmation मिल जाएगी और आप उसी time पे उस stock के अंदर position बना सकते है क्योंकि उस stock को resistance face हो गया था तो आपको confirmation मिल गई कि train जहार से reverse हो चुका है और stock नीचे के दिने माला है तो आपको stock के अंदर short position बना लेनी है तो मैं यह hope करता हूँ कि यह price action strategy वाला video आप सभी को समझ आया होगा तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें ताकि वो भी इस information का use करके stock market में professionally trading कर सके और channel को अभी subscribe कर लिजे ताकि आने वाले technical analysis course के वीडियो आपको सबसे पहले देखने मिले तो मिलते हैं निक्स वीडियो में तब तक के लिए goodbye